पुलिस कमिशनरेट पोस्टल वैलेट से पोलिस कर्मियों को बतदान करवाने में सोड़ते रही है दरसल चुनाफ जूटी के चलते पोलिस कर्मी अपना मतदान नहीं कर पाते हैं और इस वजह से सभी थानों में फॉर्म बारा भरवाने की प्रक्रिया को किया जा रहा है पोस कानपूर पुलिस कमिशनरेट को लागू हुए करीब 10 महने हो चुके हैं और पहला ये विधान सवा चुनाव है जिसको कानपूर पुलिस कमिशनरेट संपन कराने जा रहा है वहीं इस बात पर भी ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है कि कानपूर या कानपूर के अलावा जहां भी पुलिस कर्मी तैनात हैं उनको पोस्टल वैलेट के जरिये उनका मद्दान सुनक्षित किया जाए आगे बात करते हैं कानपूर के जॉइंट कमिशनर जी से और उनसे पूछते हैं कि सर ये प्रक्रिया जो है वो किस तरह से लागू की जा रही है और इस पे कितना कानपू कमिशनर एट पुलिस ध्यान दे रही है देखिए पोस्टल बैलेट से सभी पुलिस कर्मी या सभी वो सरकारी कर्मचारी जो मद्दान में भाग लेते हैं मद्दान प्रक्रिया में जुड़े हुए हैं उनको पोस्टल बैलेट से मद्दान कराने का ये विधान बहुत पू पूरे देश में देखा है कि हमारे जो मतदान कर्मी हैं, हमारे जो पुलिस कर्मी हैं, वो बड़ी मात्रा में पोस्टर बैलेट के थू मतदान में भाग नहीं ले पाते हैं. या वो बड़े conscious नहीं रहते हैं इसको लेके सजग नहीं रहते हैं क्योंकि form 12 उनको सुम भरके भेजना होता है तो वो बड़े conscious नहीं रहते हैं इस बार हमने अभियान चलाया है और हमने इसके लिए विशेश तोर से प्रयास किया है कि सभी पुलिस कर्मी form 12 फिलब करके दें और हमने उनसे कल फिलब करके ले लिया है और सभी जनपदों में जहां के वो मूल रूप से रहने वाले हैं वहां के जिला निर्वाचन अधिकारी से बाचित करके हम उसे form को भेज रहे हैं और हम ये इंशूर करने का प्रयास कर रहे हैं कि सभी लोग 100% तो डिफिनिटली हमारा टार्गेट होता है लेकिन कम से कम 90% से उपर हम postal बैलेट से मद्दान करा सकें इस पर हम हम वर्क कर रह है और हमारे सभी पुलिस कर्मियों ने form 12 फिलब करके almost सबने कल रात तक हमें दे दिया है तो पहले फेज के चुनाओं में जो जनपद हैं उन जनपदों को तो आज हमने डिस्पैच भी कर दिया है कि वहां के जिला निर्वाचन अधिकारी को और बाकी अन्य फेजिट के हम जो यहां से डिस्पैच कर रहे हैं तो हमारी कोशिस है कि हम सबका मतदान करा पाएं सर जो प्रक्रिया है ये किस तरह से करी क्या जो फॉर्म 12 है ये क्या डिजिटल के माध्यम से भेजा जा रहा है या इसकी हाट कॉपी भीजी जा रही है किस तरह से भेजा रहा है और जो जहां पर तैनात हैं ड्यूटी जो पुलिस कर्मी कर रहे हैं जो अन्य जनपतों में जो पहुँचाय जाएगा और किस तरह से वो उस पे अपना बोर्ट डालेंगे देखी ये पोस्टल बैलेट है और ये पोस्ट से आता है ये जरूर है कि वहाँ के जिला निर्वाचन अधिकारी के पास फॉब ट्वेल्व में जो आवस्यक सूचना हैं वो भर करके और जे मतदात है वो साइन करके प्रमारित करके भिजता है तो हमने सभी पॉलिस कर्मियों से फॉब 12 में उनकी सारी सूचना hai उनके हस्ताक्षर के साथ ले ली हैं और जिला निर्वाचन अधिकारी वो जिस जनिपत का मतदाता है वहाँ के जिला निर्वाचन अधिकारी के पास हम उसको आज से वो भी प्रक्रिया हमने शुरू कर दी है और उसको हमने सकैन करके मेल के माधियम से भी भेज रहा है और हम उसको बाइए हैंड भी विसेश वाहक के दौरा भेज रहे हैं ताकि वहां से पोस्टल बैलेट इनके नाम पर डिस्पैच हो सकें और ये postal ballot से मद्दान करके भेज सके आप जॉइन कमिस्नर थे आपने बताया कि postal ballot जो है वो यहां से भेजे जा रहे हैं और जिलादिकारी जहां जहां पर भी पुलिस कर्मी मद्दान ड्यूटी में लगे हुए वहां के जिलादिकारीयों को भी इस बारे में बता भी दिया गया और उन्होंने कहा है कि 90% जो है वो पुलिस कर्मियों से इस तरह के जो वोट हैं वो जरूर डलवाएंगे वीडियो जनलिस विक्रम सिंग के साथ नितिन दिक्षिट जेमडी निउस कानपूर अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का आपडेट आप तक पहुँचे तुरन आप हमें स्टार ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आइडी है अट्टरेट जेमडी न्यूस फ्लाश